नमस्त दोस्तों मैंन कुरारिया आप सबका एक बार फिर से स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल सत्यसनातन में आज हम इस पार्टकस भाई से बात करेंगे और बात करेंगे किस प्रकार से जो आप हिजरत की बात करते हैं मक्का से लेकर के मदीना तक की जो हिजरत की गई थी जिसको एक पवित्र यात्रा भी माना जाता है उसके पीछे की सच्चाई क्या है और दूसरी चीज ये कि इनको ये हिजरत करनी क्यों पड़ी थी और इनको वहां से अपनी जान बचा करके मदिना भागना पड़ा था और जब कोई सामने से युद करे तो फिर मुहमस साब क्यों ना युद करते यानि कि उन्होंने तलवार का जो जवाब था तलवार से दिया लेकिन बाद में दिया इन सब की reality को हम जानेंगे क्यों इन्होंने ये हिजरत की थी और ये हिजरत क्या मक्का से मदिना थी या किसी और स्थान से मदिना तक की थी ये पूरी history के उपर हम point two point बात करने वाले हैं आप इस वीडियो को अंते तक जरूर देखिएगा इससे आपका एक एक पॉइंट क्लियर हो जाएगा मुसल्मानों से मैं पहले से पहली कहना चाहूँगा कि आप लोग पहले अपनी हिस्ट्री को पढ़ें तब जाकर के आप नीचे अपने मादरसा में पढ़ी हुई सिख्षा का दिखावा करें अनेथा बिलकुल भी ना बोलें केवल आप जो अपने मौलानाओं की बास सुन करके यहाँ पर अपनी गंदगी फैलाते हैं वो अब बरदास्त नहीं की जा सकती आप अपनी कुरान को ध्यान से पढ़ें उसके बाद में आएं और ये वीडियोज बनाना है इसलिए अत्यान तवश्यक है दोस्तों क्योंकि जो कनवर्जन आजकल चल रहा है इसलाम के नाम पर के इसलाम में कितनी अच्छाईया है उनकी इन अच्छाईयों के ऊपर हम जब तक समिक्षात्मक वर्ण वारता नहीं कर लेते तब तक हम कैसे अपने समाज को इस काल के ग्रास में जाने दें इस काल के मुह में कैसे जाने दें इसको काल का ग्रास कैसे बनने दें इसलिए तर्क वितर्क हर और से होना चाहिए और हम आज इसी पर यह है पूरी की पूरी एक समिक्षात्मक वीडियो आपके सामने ले करके आए हैं इसको शेर करें चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करना ना भूले धन्यवाद फिर से मैं अपील करना चाहूंगा कि एक्स मुस्लिम स्पार्टकस यूट्यूब चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करें बैल ऐकन को प्रेस करें क्योंकि उस चैनल पर वो सभी वीडियो आती हैं जो हमारे इस चैनल पर नहीं आती हैं आज एक्स मुसलिम स्पार्टकस का अगर जो भी नाम है या जो पैजान है वो सिरफ और सिर्फ इस वज़ेसे है कि अंकर आरिय के चैनल सत्या सनातन से एक्स मुस्लिम स्पार्टकस जड़ा हूँ है अगर किसी को यकीन नहीं होगा तो वह जाकर यूट्यूब पर सच्च क मेरे भाई आपकी हेल्प की वजय से हूं और इसमें कोई डाउट की बात नहीं है थैंक यू सो मच मेरा यूटीब चैनल भी आपके ही इंस्पिरेशन की वजय से था आपने इंकरेज किया यूटीब पे आने के लिए वीडियो बनाने के लिए हिजरत मदीना इसलामी तरीख का एहमतरीन वाक्या है जिसकी बुनियाद पर इसलामी हिजरी कैलेंडर भी जारी हुआ था यानि इसलामी जो कैलेंडर है वो हिजरत के साल से जारी हुआ जब मौमद ने मक्का से मदीना हिजरत की basically वो मक्का से मदिना हिजरत नहीं थी, वो कहीं और से थी, वो आगे चल के आपको बताऊँगा मुखतलिफ इसलामी राइटर्स या हिस्टोरियन्स जो है, उनकी बयान की हिजरत की तारीख जो है, उसमें भी तजाद पाया जाता है, उसमें कॉंटरडिक्शन है लेकिन सब के सब जो हिस्टोरियन्स हैं, वो इस पार पर एग्री हैं कि मुखतलिफ ने मक्का से मदिना का सफर साथ या आठ दिनों में मुकमल किया मक्का से मदिना का जो बाई एर अगर आप जाए ना, बाई एर डिस्टन्स तीन सो परचास किलोमेटर बनता है, यानि त्री फिफ्टी किलोमेटर है लेकिन अगर जमीन यद पैदल रस्ता लें या उंटू के जरी रस्ता लें तो ये डिस्टिंस बनता है पांच सो किलमीटर यहां पर दो बातें बड़ी इंपॉर्टनेंट हैं और वो दो बातें इसलिए इंपॉर्टनेंट हैं कि मैं आपको बता देता हूँ एक तो यह है कि इस सफर का जो कुल डियूरेशन है यानि हिजरत का जो कुल डियूरेशन बताया गया है वो 21 दिन 21 देज कहीं कहीं तो 25 देज भी है लेकिन 21 देज पर ज्यादा मुसल्मान हिस्टोरिंज का क्या कहते है एग्रीमेंट है कि 21 देज लगे थे और यह भी बताया जाता है कि मुहमद ने जो है मक्का से पहले मदीना से पहले एक छोटा सी जगा थी कुबा कुबा के उपर कुछ दिन गुजारे थे मक्का से मदीना से बाहर वहां से मक्का से कुबा पहुचने के लिए कुल साथ दिन लगे मुहमद जब अपने घर से निकले तो पहले तीन दिन जो है वो मक्का के साउथ में अब यहां यह बात जरा गोर से सुनिएगा मुहमद ने पहले तीन दिन मक्का के साउथ में गारे सौर में गुजारे जबकि जाना उनको मदीना में था जो मक्का के नौर्थ में है विपरी उल्टी दिशा में उल्टी दिशा में अब यहां सवाल ये बनता है कि भाई साथ जब आपको नौर्थ जाना था तो पहले साथ की तरफ क्यों नकल लिए लेओडे देखिया सोरी तीक है अगर मक्का वालों से डर था और मदीना आपकी मनजल थी तो मनजल यहां नी मनजल कहते हैं डेस्टिनेशन की डेस्टिनेशन को तो आपने अपने और अपनी डेस्टिनेशन के दरमयान मकाकियों खड़ा कर लिया अब अकल वली यहां पर अकल को इस्तमाल करें ना कि जिस बंदे ने एक तरफ जाना है तो आप उस तरफ भागेगा और उस तरफ जा के कहीं पर कुछ लोगो पहाडी होगी या कुछ जगा होगी वहां पर पना ले लेगा लेकिन ये बिल्कुल उल्टी दिशा में चल निकला है अब यहां पर क्या होता है कि यहां पर यह निस्तोरियन्स हैं वो एक बड़ी एक अनएकसप्टिबल और एक ऐसी स्टोरी बताते हैं जिसके उपर यकीन करना जो है जिस बने के पास अकल है वो इस स्टोरी पर यकीन नहीं करेगा अब इबने हिशाम और तबारी के मताबिक अबुजेहल अबुजेहल कुरेश का सरदार था अबुजेहल के वारे मैं अगर कहेंगे तो एक डिटेल के साथ अलग वीडियो बना लेंगे लेकिन अभी आपको इंटरड़क्री यही बता दूँ कि कुरेश का एक सरदार था अबुजेहल बेसिकली एक बहुत पड़ा लिखा और बहुत सुलजाओ आदमी था लेकिन मुहमद ने उसको अबुजेहल का लकब दिया था कि जहालत का बाप खर अबुजेहल मुहमद की तलाश में अबुबकर के घर पहुंचता है और अबुबकर की बेटी असमा से पूछा कि अबुबकर कहा है तो असमा ने बोला कि वो यहां नहीं है इस पर अबुजेहल ने असमा के कान के नीचे ऐसा जहांपड मारा कि उसके कान की बाली गिर गई अब यहां एक और स्टोरी भी है वो स्टोरी यह है कि अबुबकर का एक बेटा भी था जिसका नाम अब्दुल्ला था अब्दुल्ला कुरेश वालों के साथ रहता था कुरेश वाले अबुबकर के बेटे के सामने मश्वरे करते थे मुहमद के बारे में और अबुबकर के बारे में कि वो कहां चुपा हुआ है क्योंकि वो तो हारे सोर में चुपा हुआ हुआ था तो अबुबकर का बेटा सारा यहाल सुनता, सारी बाते सुनता और शाम को अपने बाप यानि अबुबकर और मुहमद को जाके सुना देता था बात समझ में आई या या एक्स्प्रेंट करूँ ठीक है, अब वहाँ पर आप यह देखे ना कि कुरेश में से किसी ने भी अबुबकर के बेटे की तरफ तरफ तवज़ नहीं दी नहीं किसी नी उसका पीछा किया, कि देखें तो सही यह कहां जाता है, इसका बाप भी तो तीन दिन से खायब है यह सोचने वाली बात यह है, कि सच क्या है, यह सच है कि अबुजेल ने असमा को थपड मारा है, यह क्या यह सच है कि अबुबकर के फरार की चर्चा जो है, वो कम हो गई, मक्का में बातें कम होना शुरू हो गई, इस तर्चा की फरार की जो चर्चा थी, वो कम हो गई, तो मुहमद और अबुबकर जो है, वो मक्का से फरार हुए, और मक्का की हदूर से निकलने में इनको मजीद दो दिन लग गए, तीन दिन वहां पर गारे सौर में फसे रहे, ठीक है, और दो दिन और लग गए, उनको मक्का की जो बाउंडरी है, उस से निकलने में, अब गारे सौर जो है, ये गारे हिरा नहीं है, प्लीज डोंट कन्फीज यरसेल, आब उसको कन्फीज मत होईएगा, दो गारों का जिक्र है, इसलाम की तारिख में, एक गारे सौर ह और गारे हिरा है, गारे हिरा के बारे में आपको पहले मैं बता चुका हूँ, गारे सौर्ज है, वो पहाड की चोटी पर वाकिया है, मतलब पीक पर है, और उपर चड़ने वाला और उतरने वाला दूर से दिखाई देगा, जाहर है जब चोटी पर कोई चड़ेगा, तो प पताचलता है कि यह कोई छुपने वाली जगांगा भी नहीं किवेज़ की टीन साइड से असानी से देखा जा सकता है और मतलब यहाँ पर कोई टुक नही बन एप Kr support की यार यहाँ पर कोई कोई छुपने की जगा आगा बता देता ह sind sûसे explain कर इसकी उंचाई जो है ये 759 मीटर है तक्रीमन 760 बोल ले 707 मीटर जो है ये उंचा है अब इस कदर बुलंदी पर छुपना बेवकूफ है क्योंकि अगर आपका कोई पीछा कर रहा है तो आपके भाग निकलने का रास्ता ही खतम हो जाता है आप 760 मीटर की उंचाई पर चड़ गए उसके बाद दुश्मनों ने आप गहर लिया कि चलो भाई आप नीचे उतरो गए हम आपको पकड़ लेंगे पकड़ आएंगे लोजिकमी बनती के 707 मीटर जो है वो आप उपर चड़ रहे है वो भी छुपने के लिए इसके साथ साथ कि उस जमाने में जो भागना या जो पीछा करना था जो चेज करना था वो आज के दौर के जैसा थोड़ी नहीं है नाका बंदी चल रही थी कि पुलीस कड़ी हुई है पुर्ष आपको पकड़ लेंगे ना सैटलाइट थी या को मोबाइल ट्रैकिंग हो रही है अब मक्का जो है वो चारों तरफ से ये औरिजिनल मक्का की बात कर रहा हूँ इसलाम के हिस्त्री वाले मक्का की बात नहीं कर रहा है मक्का चारों परफ से खुँला है जिसके आस-पास खाए वो क्या कहते हैं और उसके आस-पास खाए और इंको क्या करना था मक्का सेंटर में था इनको जाना क्या था वो साउथ था छुपने के लिए खाँ जा रहे नौर्थ जा रहे हैं अब इसकी कोई कोई अकल वाली या तो ये मान लें के बाई मुहमद और अबुबकर दो बेवकूफ तरी नादमी थे जिनके उपर जिनके पास अकल नाम की कोई चीज नहीं थी अगर उनके पास तो साउथ जाने का कोई कॉनसेप्ट ही नहीं बनता क्यूंकि आप केस्टिनेशन जो है वो दूसरी देशा में है दूसरी तरफ हैं अब पिछली वीडियो अगर आप गोर से देखें पिछली वीडियो पर हम जाए जो मैंने आपके साथ रेकॉर्ड की हैं तो मैं आप बता के जमाना के सौ साल बाद तक यहां पर कोई अबादी नहीं है फिर उस वक्त के जो हिस्ट्री है या जो उस वक्त के मैप्स है वो उठा कर देख लें किसी में मक्का को कोई जिकर नहीं है अब यहां पर थोगता में आगे चलता हूँ उस वक्त के जो पुराने ट्रेड रू मैं बनका यो सिरियाए यानी शाम और आराक की तरफ जो बड़े तिजारती रस्ते उनसे मिल जाता है माका से मदीना का जो फासला है वो सिर्फ 500 किलोमेटर है और 500 किलोमेटर भाग कर जाने के लिए किसी भी सूरत में ठीक नहीं है वो इसलिए ठीक नहीं है कि क्योंकि अगर कुरेश वाले चाहते तो वो कहीं पर भी घात लगा कर मुहमद को कतल कर सकते थे उनके पास घोड़े थे उनके पास रिसोर्सिस थे मतलब मैं आपको एक अपनी वजाती एक्जेमपल देता हूँ हम बात कर रहे हैं 1400 साल पहले की मैं आज की हिस्ट्री में बात करता हूँ 21 सदे की मैंने आप अगर वीवर्स को इस चीज़ का मालूम नहीं है कि मैंने आपने आपको कैसे रेस्ट्री किया था मैंने आपको कैसे बाता मैंने 2000 किलोमेटर से ज्यादा का फासला किया था जहां पर मुझे किड्नैप करके मॉल्वियों ने टॉर्चर किया था और मॉल्वियों के टॉर्चर से जब मैं बचा था तो मैंने मैं चला गया था कराची में जिस जगह पर मैं था वहां से कराची 2000 किलोमेटर से ज्यादा का फासला बनता है तो ये एक लॉजिकल सी बात बनती है कि जब आपने अपने दुश्मन से आपने आपको बचाना है या भागना है तो आप ज्यादा से ज्यादा डिस्टन्स पर जाने की कोशश करेंगे ना कि कम से कम डिस्टन्स पर येस येस बिल्कुल अगर यहां पर हम मक्का और मदीना की जमीन की तरतीब है उसको देखें और फर्ज करें चलो अब मेरा ये दावा है कि उस टाइम पर कोई मक्का नहीं था लेकिन अगर फर्ज कर लें कि मक्का था और मक्का वालों का दुश्मन मदीना में था तो मदीना मक्का वाले फौरन उस पर हमला कर देते और हमला करके उसका सफाया कर देते अब एक और चीज़ बड़ी इंपोर्टन्ट है वो चीज़ इंपोर्टन्ट ये है कि मक्का वालों के पास मक्का कौन से वाले बिसिकली वो मक्का वालों नहीं थे वो कोई और वाले थे लेकिन चलो इसलामिक हिस्टरी को मान लेते हैं मान लेते हैं तो मक्का वालों के पास खालिद बिन वलीद अब खालिद बिन वलीद चाहे कोई मुस्लिम हो क्रिस्चिन हो एथियस्ट हो किसी भी रिलिजिन से तालुक रखता हो अगर वो हिस्ट्रीं का स्टूडेंट है तो खालिद बिन-वलीड की जो वार स्ट्राटरअजी थी उस से कोई इंकार नहीं इकाल सकता। चालिद बिन वलीद और अकर्वा बिन अभी जहल ये दो लोग ऐसे थे जो जंग की हिकमत अमली बनाने में यानि वार स्ट्रेटजी बनाने में एक्सपर्ड थे अगर कहेंगे तो मैं कालिद बिन वलीद की जो इसलामिक हिस्ट्री है उसके उपर एक वीडियो बना लूँग खालिद बिन वलीद अगर इसलामिक हिस्ट्री में ना होता तो इसलाम शायद फैलता ही ना खालिद बिन वलीद जो है वो एक एक्सपर्ट था वार स्ट्रेटजी का और इसने बेजन्टाइन इंपायर को अपने से चार गुना बड़ी फाज को इसने हराया था और वो इंस उस तौपिकी तरफ नहीं जाते हैं अब उनके पास खालिद बिन वलीद था अकर्बा बिन अभी जहल थे इसलिए अगर मक्का होता तो उनके बारे हाथ का खेल था मुहम्मद का मदीना से सफाय करना बिलकुल लेकिन सिच्चुइशन बिलकुल ओलट नजर आती है वो इसल अब यहां एक बड़ी इंपॉर्टन बात है वो यह इंपॉर्टन बात है कि मदीना में जो यहूदी खबायल थे बनु नजर्ब था बनु नादर था बनु कैनेका था यह सारे इसलामिक हिस्टरी के मताबक मक्का वालों का साथ दे रहे थे तो मक्का वालों को कौन सी अब ऐसी सूरत में मुहमद का मक्का से भाग कर मदीना में पना लेना किसी भी सूरत में समझ नहीं आता अगर मुहमद जहां से फरार हुआ फरार कहां से हो रहा है फरार मतलब भागना कहां से भागना वो डिफिनिटली मक्का नहीं है मुहमद के फरार होने की जगह से मदी इतना अगर दूर हो कि बगार kिसी तयारी के वहां पर जाना ना मुम्किन हो तो फिर प्चा ना करने की बात भी समझाती है अगर आपको दुश्मन आपसे अश एतने डिस्टंस पर बैटा है कि आपको खाने पीने का तयार करना है आपको एक लशकर प्यार करना है एक फौज प्यार करनी है तब फिर आपकी समझ भी आए जाएगा कि यह दो यह चार आदमी के साथ पीछा नहीं कर सकते हैं अगर पांच सु किलिमेटर का फासला है तो वो तो साथ से आट दिन में आप तैय कर लेंगे आपके लाज गोड़े ब히 हैं ओट भी हैं बहुत सारी भी हैं पोजें भी हैं तो यह मक्का से मदीना ही ज Bets जब खरत ना हे समझ नहीं आथे अब थोड़ा सा आगे चलते हैं मदीना की जपरते अगर हम मदिना के आसपास के पुराने जो ट्रेड रूट्स है उन ट्रेड रूट्स के मैप्स यानि नक्षे देखें और डाप्मेंट्स देखें तो पता चलता है कि सब तेजारती रास्ते यानी ट्रेड रूट्स मदीना के नौर्थ में हैं और मुहम्मद और उनके साथी जो है थे जब मदीना पहुंचे थे तो इन्होंने जब लूट मार शिरू की थी मदीनाने के बाद इनी ट्रेड रूट्स पर शिरू की थी मक्का की अबादी तेजारत यानी ट्रेड और उसकी आर्मी जो है उससे मतालग मैं आप कुछ फिगर्स बता देता हूँ वो फिगर्स मैंने कहां से लिए हैं वो फिगर्स मैंने तबारी वगरा से लिए हैं इस्लामीक हिस्ट्री से लिए हैं मैं आपको एक बत बता दाओ, सन एक हिजरी, यानि हिजरत की एक साल बाद, हाजरत हमजा, मौम्मद का जो चचा था, वो कुफार मक्का को लूटने की मौहम पर निकलता है, यहां से आया के, कट गया दा बीच में, हाँ वो एक कॉल आ रही थी, हाँ लूटने के लिए निकल गया था, हाजरत हमजा जो है, वो कुफार मक्का को लूटनी की मौहम पर निकलता है, जिसे घजवा अबवा कहते हैं, घजवा अबवा में, उनके पास, काफरों के पास तीन इसमें तबारी में, इस फिगर नहीं दी के काफरों की कितनी बड़ी जमात थी, लेकिन बहुत बड़ी जमात थी, अब दो हिजरी में, कुरेश मक्का के एक काफले को लूटने की मौहम होती है, और इसमें एक सो कुफार और पच्चिस सो उंटों का काफला है, चाँ, हिजरी में, बदर की लड़ाई हो रही है, बदर की लड़ाई में कितने कुफार आ रहे हैं, काफर आ रहे हैं, हजार, उसके बाद तीन हिजरी में आ रही है, एक वाक्या हुआ हुआ है, अलकरादा की मौहम कहलाती है, अलकरादा अगर गूगल पर साच करें तो आपको उस हिजری में पहली जंग ओर रही है ओध की जंग और ओध की जंग मेंodzi किसे फिर फिर प्रेंचेज में जो है वो मेरे भाई इनके पास जो लोग थे वो थे कोई दस हजार की करीब लोग थे। काफिर। हाँ जी भाई काफिर। काफिर। आद बढ़ती चली गई, साल दर साल। बढ़ती चली जा रही थी, अब मैं थोड़ा सा आपको इसको एक्स्प्लेन करता हूँ, जो सीरत की किताबे हैं, यानि मुहमद की लाइफ पर जितनी भी किताबे हैं, वो पढ़ने से हम इस नतीजे पर पहुंचते हैं, कि मुहमद का जो अबाई शहर था, यानि जहां मुहम काफले, यानि ट्रेड कारवान्स जो है थे, वो सीरिया भेजा करते हैं, ऐसे लोगों के लिए काफले लुटने की सूरत में, अगर उनका कोई काफले लुट जाता है, तो दस हजार की फाज लाके, मुहमद और उसके साथी लुटेरों का सफाया करना कोई मुश्किल काम न काफले मुश्किल का सफाया करना करते हैं, वापस आ गया? कर यान वो वा प्रोड लागी ती इस पर अच्छा पापन्टनिक में पर दो करते हैं, इसको कट कर लेजाएगा अच्छा अब मैं थोड़ सागे बता देता हूँ अब अबु सुफियान अबु सुफियान के बारे में शायद काफर भी जानते हैं और सारे मुसलमान भी जानते हैं अबु सुफियान जो है वो एक ट्रेलर था और वो ट्रेड क्या करता था سلور का ट्रेर्ड करता था यानि चान्दी का ताज़्द था और वो शाम और इराक शाम और इराक थे शाम यानि सीरिया और इराक से तिजार्ड करता था मैं यहाँ एक और चीज़ जारा सुरी मैं भूल यहाँ यह जो उपर मैंने अभी थोड़ी देर पहले जो मैंने आपको फिगर्स बताएं हैं यह मैंने सरफ दो चार इंस्डियन्ट से निकाले हैं मुसल्मानों ने मदिना ने के बाद जो लूट मार का जो सिल्सला शुरू किया था वो एक बहुत लंबा सिल्सला शुरू किया था मैं आगे पुरसा चल के एक्स्प्लें करूँगा कि वो लूट मार इनको रास कैसे आगी और उनको जगा कैसे रास आई वो मैं आपको explain करूँगा कई और लूट मार की इनकी मौहिम थी जिनका आप बोगर उस पर जिकर करना शुरू करूँगा तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी उस चक्र में नहीं पड़ते खैर अब ये सोचें के मक्का अब थोड़ा imagine करें के मुसल्मान जो बताते हैं Islamic historians बताते हैं के मक्का बहुत बड़ा शहर था मक्का इतना बड़ा शहर है कि इतने बड़े बड़े उंटों के काफले निकलते हैं अब वहाँ पर बड़े बड़े रिच लोग लाते हैं लेकिन वहाँ पर construction नाम की कोई चीज़ नहीं है वहाँ कोई सबूत नहीं मिला किसी building का किसी hall का किसी palace का या माल का ऐसे कैसे मुन किया यार और तो और यहाँ पर मैंने वो पिछली किसी कुछी वीडियो में बताया था कि अर्बों के हाँ एक रवाय की पहाड़ों को काट के घर बनाए जाते थे मक्का क्या असपास पहाड़ीों को काट के घर बनाए जाने का भी कोई वाका नहीं मिल जाता वो तो कहीं मिल जाते फिर इस बड़ी तादाद में जो लोग रहते थे वो खाते क्या थे मक्का जैसी रेटली और पथली ज़ी जमीन जो थी उसके उपर कौन सी चीज़ काश करते थी मक्का में कौन सी चीज़ निकलती थी या उगती थी जिसके जिसके पीछे शाम और इराक जाकर ट्रेडिंग किया करते थी ऐसी कौन सी चीज़ थी भाई मक्का ऐसे कौन सी एक होता न वापराने जमाने जब सिटी शुरू किये जाते थे तो उनकोशिश यह होती थी कि वो सिटी किसी ने किसी ट्रेड रूट के उपर हो पुराने ट्रेड रूट के उपर हो मक्का ऐसे कौन से ट्रेड रूट पर था जहां लोग दूर दूर से आकर अपना माल बेचा करते थे आखर मक्का में ऐसी कौन सी चीज़ थी मक्का ऐसी कौन सी चीज़ की पैदावार कर रहा था जिसके लिए पच्छि सो उउटों के काफले निकालना पड़ एक साथ बिलकल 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 पॉइंट की बात है अब इस पॉइंट को लेकर अब ये पच्छि सो उउट रेंड में रखें और वापस चलते हैं पैटराडी तरफ पैटराडी तरफ अगर जाएएं तो वहां ये सारा कुछ पॉसिबल है इस शहर को अगर जिग्राफिकली देखें तो ये वो शहर है जहां पर मतलब जिग्राफिकली एक ऐसी जगह पर है कि इस शहर का ट्रेड सेंटर होना एक नैचरल बात है यहां पर चांदी का यानी सिल्वर का कारोबार किया जाता था यहां पर अंगूर के और उलिव्स के जो बाग होते थे वो आम थे यहां से तिजारत का समान मदाइन साले मदाइन साले अरब का एक सिटी है वहां ले जाता जाता था वहां से तयामा जाता था तेयामा से एक तरफ मदिना और टाइफ से होता हुआ येमण यानि नजरान की तरफ मोचाया जाता था दूसरी तरफ खैबर है फिर हिजर है और फिर अरी है तूसरी तरफ इन तीनों शहरों से होता हुआ मश्रिकी यलाखों में जो क्या कहते हैं इस्ट के एरियाज हैं एस्ट की एरियाज में भी जो है वो तेजारत होती थी यहां ये बात थोड़ी अकल को भी समझ आती हैं फिर जो पैटरा से डाकूमेंट्स मिले हैं उससे इसके आस पास की जो एरियाज हैं उससे थाबित होता है और इसका जो trade network है उससे related बहुत ज़्यादा information मिली है अब मेरे भाई ये देखें कि आज तक historians, archaeologists कोशिश कर रहे हैं साओधी government की तरले कर रहे हैं कि भाई कुछ तो दे दो अब मुझे बताओ कि यार आपके जो इंडिया में अरब जो पुराने cities हैं जो historical places हैं आपको नजर आ जड़ें कि यार फलाने राजा का वहाँ पर पालिस था फलाने मंतर बनाए हुआ था बहुत सारी चीज़े मिल जाती हैं बिलकुल भाई वहाँ पर मक्का की अर्केलोजी में मकडी का पाद भी नहीं मिलता हैं सुरी यार सुरी यार pardon my language excuse my language but reality यही है कुछ भी नहीं है कुछ भी नहीं है मतलब देखो ना क्लियार 25-2500 उंटों के काफले निकल रहे कोई किसी अमीर टाजर है traders हैं पुराने उन्होंने अपने कोई palace बनाया होगा किसी ने किसी ने अपने कोई fountain house बनाया होगा किसी ने कोई बाग बनाया होगा कुछ तो मिले कुछ तो होगा पट्रा में सारा कुछ बढ़ा हुआ यार ऐसा क्यूं है के पेट्रा में सब कुछ है और मक्का में कुछ नहीं है मतलब मैं आप इतनी सारी वीडियो आपके साथ रेकॉर्ड कर चुका हूँ मैं आपको यह जो कहते हैं कि मक्का में अंगूरों के बावा थे जहतून के बावा अबे भाई वो पोलन कहां गए हाँ सही बाट है ओ पोलन लोग पेट्रा से क्यों मल रहे हैं अल्ला ने उठा के मक्का से पेट्रा ने सारा कुछ लाल दिया क्या येस हर चीज़ पेट्रा से क्यों मल रही है जो आपने हिस्ट्री में मक्का के नाम से लिकी हुई है अजब सालों कोई नाकल करनी भी थी तो कुछ अकल भी समार कर लेते हैं सुरी यार अच्छा ख़र अब वापस होते हिजरत की तरफ अजी अब हिजरत के टाइम पर मुहम्मद के साथ जो थे वो टोटल तीन लोग थे अब तीसरा पता ने कौन सा था खैर इतना चोटा सा काफला था इनको मक्का से मदिना पहुंचने में 21 से 25 दिन लगए 21 से 25 दिन लगए कैसे भाई 500 किलमेटर का सारा फासला है और जब कि आपके पीछे दुश्मन पढ़ा हुआ हो भाई मक्का और मदिना के बीच में जो है वो एक उजाड किसम का सेरा था यानि देजर्ट था अबादी ना होने के बराबर थी अब अगर इसको दूसरी तरफ देखिया ना पैटरा को अगर थोड़ी दिर के लिए इमेजन करें कि ये हिजरत जो है वो पैटरा से मदिना की तरफ होती है तो सारी सुरतियाल समझ जा जाती है अगर मोहम्मद, मैंने आपको याद है आपको कुछ वीडियोस पहले है आपको पैटरा के रस्ते बताए थे नीचे वाला रस्ता और उपर वाला रस्ता अब मुहम्मद पेट्रा के नीचे वाले रस्ते से निकलता है तो ठीक उकुबा के साहिल पर जा कर पहुंचता है और वहां से मदीना का एक सीधा रस्ता है फिर इस रास्ते की उपर काफी ज्यादा अबादी भी है तो पिर इस रास्ते में कुछ दिन गुजारने की समझ भी आजाती है का चाहिए याज किसी अबादी में रोक गए होगे खाना वाना पी होगा रात गुजार लिए मतलब कोई लो कोई वज़ा तो समझ आती है लेकिन जो सीरत की किताबे हैं सीरत की किताबों में यानि मुहमत की लाइफ की बुक्स में एबने इसहाक ने जो बताए है 25 दिन वो पूरे करने के लिए मुहमत को बिचारे को मदीरा के बार काफी दिन तक जनम उसको फसा जिया का अच्छा भाई तु अब इदर बैट जा पच्छी से नहीं पूरे करने थे पैटरा से मदीना जो हिजरत है वो एक अगर आप एक उस पॉइंट आप यू से देखे ना एक rescue point of view से मैं अपने जाती perception से बता सकता हूं कि कि मैं I am a fugitive मैं भागा हूं इस्लामिस से तो मैं यह समझ सकता हूं मैं अंधाजा कर सकता हूं कि मदीना की तरफ हिजरत जो है वो एक बहुत अच्छी strategy भी हो सकता है क्योंकि जो कुरेश थे यानि जो मुहमत के जो दुश् conversation थे उससे तकरीबन एक हाजार किलोमिटर से स्यादा कर distance बनता है अब एक हाजार किलोमिटर से ज्यादा कry distance पर अगर आप बैठे हिंए ओच अपने आपको बड़े आराम के साथ और नाईस कर सकते हैं सपोस करलो मैं मुहमद हूँ मैं कराची में बढ़ा हुआ हूं और अ थोड़ी दिर के लिए मैं खुद को मुहमद फील कर रहा था फिर मुझे कोई डर नहीं था कि यार खत्रा या पीछा करने की सूरत मेरे मैं कहीं कहां पर भागूंगा क्योंकि अगर पैट्रा से आप मदिना की तरह हिजरत करते हैं तो मुहमद और उसके साथी जो है वो नजट की तरह बाग सकते हैं वो ताइफ की तरह बाग सकते हैं वो यमन की तरह बाग सकते हैं यानि कि और फिर दूसरा यह है कि पैट्रा के हिसाब से मदिना में जो लूट मार की कारवाईया हैं वो बहुत important है वो इसलिए कि कि यहां मदीना से जितनी जगा जितनी भी जगा पर इन्होंने लूट मार की है वो 5 से 10 दिन का फासला बनता है 5 से 10 दिन के फासला पर सारे जो important trade routes हैं वो इनी 5 से 10 दिन के फासले पर हैं ठीक है अब इन trade routes में से कुछ तजारती काफल जो एक साइड पे गज़ा की तरफ जाते थे जिरोशलम की तरफ जाते थे पैटरा की तरफ जाते थे दूसरी तरफ जो क्या कहते हैं एस्टरन साहिली आगे थे उनकी तरफ जाते थे बलके वहां से लेकर इराक तर जाते थे उन्होंने expedition की थी महमात की थी तो पता चलता है कि इन में कई कई दिन लग जाते थे बलके कुछ तो ऐसी भी हैं जिनके कोपर महीने का से ज़्यादा का वास्त लग जाता था अब होता क्या था कि कुरेश के काफले जो हैं वो अपने शायर से कई सो किलोमीटर दूर अपनी हिफाज़त के लिए पूरी नफरी साथ लेकर नहीं जा सकते थी अब यहाँ पर अगर मक्का एक ट्रेडिंग सेटी था मक्का से मदीना का मैकसिमम फासला बनता है 500 किलोमीटर मक्का से अगर तजारत हो रही है तो कुरेश वाले क्या करते हैं कि अपने पूरी की पूरी तक हम लोगों ने अपने ट्रेडिंग रूट के साथ चलना है मदीना से निकालने के बाद जब खतरा टल जाएगा हम वापस आजाएगा लेकिन ये अब पैटरा से पॉसिबल नहीं है पैटरा से इसलिए पॉसिबल नहीं है क्योंकि पैटरा से मदीना का डिस्टंस 1000 किलोम जानता है ज्ब्यत्यादा बनता है तो इसलिए पॉरेश के लिए ये पॉसिबल नहीं था कि वो पूरी के पूरी नफेरी लेकर साथ चलते इसलिए क्या करता था मुहम्मद के मुहम्मद को जब भी कुरेश का काफला नजर आता था अराम से उनको लूट लेता था क्यूंकि इसको पता था कि इनके साथ तो कुछ होना नहीं है अगर कुरेश मक्का के रहने वाले होते हैं तो एक और चीज़ मैं एक्स्प्लें कर लेता हूँ मुहम्मद काफले लूट के बच के रहना इसी सूरत में मुम्किन हो सकता है कि जब कुरेश वाले इतने फासले पर रहते हूं कि जब वो आपका पीछा भी ना कर सके और ये बात पीछा ना कर सकने वाली बात सिर्फ और सिर्फ पट्रा की सूरत में मुम्किन नजर आती है क्योंकि वहां से डिस्टंस थाउजन किलुमेटर है अब एक हजार किलुमेटर एक काफले के साथ दस हजार की फाउज लेकर कौन चलेगा भाई कुई चलेगा और इसलिए मुम्मद ने इसका अड़वांटज उटाया फिर इस पे थोड़ी सी मुझे और बात करनी है आज ये वीडियो सोड़ी नंबी हो जाएगी फिर आज के लिए इतना ही अगली वीडियो में मैं थोड़ा सा कुछ जंगों के बारे में भी बात करूँगा और इस मुम्मद की लूटमार के बारे में भी बात करूँगा तो लास्ट में हम यह चोटा सा totalmente berreaf और कर देए हम इतने बड़ी बात कर रहे हैं इसके पूरी हिजरत के बारे में इसको जान का जो खिम्ट है मैं बता जथे तो भागा क्यों यह बागा क्यों यह इसका भागा क्यों यह भागा कोई नहीं था सीधी सी बात है, इसलामिक हिस्टिरी जो है ना वो आपको गलत बताती है मदीना जो है ना वो इसको बहुत ज़दा सूट करता था अपने आपको एक्सपेंड करने के लिए भी और मदिना के आसपास जो हैं वो बहुत ज़धा ट्रेड रूट सारे तीन से पांच दिन के लिए पांच से दस दिन के फासले पर थे मौमद बेसिकली लोटेरा था इसको मदिना बहुत सूट करता था अपनी लोट मार करने के लिए और दूसरी बात है कि मधिना में इसने गुज़ारा बेसिकली पैटरा है तेरह साल में इसकी कि किसी निमानी नहीं तो इसको लगा कि यहर मदिना में बहुत सारे यहोदी रहते हैं तो मैं वहाँ पर जाकर अपने अपको पेज़िड करता हूँ यहोदी नभी के तौर पर आपने आपको अपने अम्पायर को एक्सपेंड करता हूं मेरे पास माल और दौलत भी ज्यादा जाएगी क्योंकि मैं काफले लूट सकता हूँ आँ से पैटरा से यह पॉसिबल नहीं था